सब्सक्राइब करिए मैड ओवर chemistry चैनल को और बेल आइकन दबाएं नई वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, हम लोग पढ़ रहे हैं एल्डिहाइड कीटोन्स की केमिकल प्रॉपर्टीज। इससे पहले एक वीडियो इस पर आ चुकी है केमिकल प्रॉपर्टीज पर। आज का जो वीडियो है वो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और बिल्कुल श्योर क्वेश्चन इस पोर्शन में से आते हैं। तो आज का वीडियो आप खाली बैठ करके अटेंड नहीं करेंगे, आपको अपने संग नोटबुक और पेन जरूर रखना है और साथ साथ आपको नोट डाउन भी करना है और लास्ट तक वीडियो देखना है। तो हम बात कर लेते हैं पहले रिडक्शन की। आज हम बात करेंगे reduction, oxidation, aldol condensation, cross aldol condensation. तो ये सारी रिएक्शंस जो है आज हम लोग देखेंगे। तो पहले हम रिडक्शन देख लेते हैं। रिडक्शन आप लोग अब तक कई बार ये चीजें रिपीट हो चुकी हैं कि एल्डिहाइड और कीटोन, इनका अगर आप रिडक्शन करते हो तो आपको अल्कोहल मिलता है in the presence of reducing agent. और रिड्यूसिंग एजेंट आप कौन कौन से यूज कर सकते हैं? Lithium aluminium hydride, sodium borohydride, या आप सिंपल कैटलिस्ट की प्रेजेंस में भी रिडक्शन कर सकते हो। तो इससे आपने देखा था कि अब तक जो आपने पढ़ा है उससे एल्डिहाइड जो है वो प्राइमरी अल्कोहल प्रोड्यूस करते हैं और कीटोन से जो है वो अगर कीटोन का रिडक्शन करते हैं तो उससे सेकेंडरी अल्कोहल्स मिलते हैं। तो it is clear कि यहाँ पर अगर आप H और सी एच थ्री लगा दोगे, अगर एक आपने कोई अल्काइल ग्रुप लगाया है तो ये क्या बन गया? एल्डिहाइड बन गया। एल्डिहाइड से आपको अल्कोहल मिल जाएगा, प्राइमरी अल्कोहल मिलेगा। और अगर आपने यहाँ पर दो एल्काइल ग्रुप लगा दिए तो ये कीटोन बन जाएगा और तब आपको सेकेंडरी अल्कोहल मिलेगा। अब ये मैंने स्केलेटल रिएक्शन लिख दी है। अब आप जरा अपनी नोटबुक में एल्डिहाइड और कीटोन दोनों से ये सेपरेट रिएक्शन लिख करके देखो, जो मैंने अभी आपको वर्बली एक्सप्लेन करे हैं। नेक्स्ट जो रिडक्शन हम देखते हैं, ये आपके पास अब नया रिडक्शन आया है कि एल्डिहाइड कीटोन का जब रिडक्शन करते हैं, रिड्यूसिंग एजेंट सेम रहेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। Uh, नहीं, रिड्यूसिंग एजेंट ये इन दोनों रिएक्शंस के लिए जब आप करोगे तो रिड्यूसिंग एजेंट सेम रहेंगे। लेकिन अगर हम यहाँ पर बात करते हैं कि जो एल्डिहाइड और कीटोन है जब इनका रिडक्शन करते हैं तो उससे हमको मिलता है एल्केन, राइट। तो इसमें हम दो रिएक्शन पढ़ेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट, अगेन नेम रिएक्शंस। आपने अब तक कई नेम रिएक्शंस इस चैप्टर में पढ़ लिए हैं and they are very very important. तो इसमें अब आप पढ़ोगे क्लीमेंसन रिडक्शन। क्लीमेंसन रिडक्शन में क्या होता है, दोनों एल्डिहाइड कीटोन में रिएक्शन होंगी। क्लीमेंसन रिडक्शन में एल्डिहाइड या कीटोन जो होगा उसकी जिंक एमलगम से रिएक्शन होगी एच सी एल की प्रेजेंस में और उससे एल्केन फॉर्म होगा।
सेकंड इसी की उसमें हम देखते हैं तो वो होता है वोल्फ किश्नर रिडक्शन। इसमें ये रिएक्शन आप यहां तक इससे पहले वाले वीडियो में पढ़ चुके हो, जहां पर हमने अमोनिया एंड इट्स डेरिवेटिव्स के संग एल्डिहाइड कीटोन की रिएक्शन करी थी। तो यहां पर आपने पढ़ा था कि यहां पर जब भी नाइट्रोजन या सॉरी जब भी अमोनिया या अमोनिया के डेरिवेटिव्स के संग एल्डिहाइड कीटोन की रिएक्शन होती है तो सिंपल आप क्या कर रहे थे, वाटर मॉलिक्यूल को उसमें से रिमूव कर रहे थे। तो यहाँ पर आपने, अब आप इसका नाम पहचान गए होगे अगर आपने इससे पहले वाला वीडियो देखा है, this is hydrazine. Hydrazine से जब एल्डिहाइड या कीटोन की रिएक्शन होगी तो ये क्या बना लेगा, हाइड्राजोन, और यहाँ से वाटर मॉलिक्यूल निकलेगा। देखो ये वाटर मॉलिक्यूल यहाँ से निकल गया, ये डबल बॉन्ड आ गया नाइट्रोजन के साथ और ये एन एच टू हाइड्राजोन। तो यहाँ तक तो रिएक्शन आपको याद है। अब नई क्या याद करनी है कि जो ये हाइड्राजोन बनेगा इसकी आप के ओ एच से रिएक्शन करवाओगे और इसमें सॉल्वेंट क्या लेंगे, इथाइलिन ग्लाइकोल, राइट। और इससे फिर एल्केन बन जाएगा और यहाँ पर ये नाइट्रोजन जो है ये नाइट्रोजन गैस की फॉर्म में बाहर आ जाएंगे। तो अब दोनों में डिफरेंस क्या रह गया, डिफरेंस क्या दोनों में सिर्फ रिड्यूसिंग एजेंट जो हम यूज कर रहे हैं वो रह गया, वो तो है ही डेफिनेटली वो है, क्योंकि ये जिंक क्लीमेंसन में जिंक एमलगम में हो रही है रिएक्शन के प्रेजेंस में हो रही है और यहाँ पर ये रिएक्शन हाइड्रोजन के संग हो रही है। लेकिन एक चीज आप और नोटिस करिए यहाँ पर कि ये क्लीमेंसन रिडक्शन जो है वो एसिडिक मीडियम में हो रहा है और जो वोल्फ किश्नर रिडक्शन है ये बेसिक मीडियम में हो रहा है। तो ये मेन डिफरेंस दोनों में है और ये आपको नेम रिएक्शन इस तरह से याद करनी है जिस तरह से मैंने आपको डिफरेंस बता दिया कि क्लीमेंसन जो है वो एसिडिक मीडियम में होगा और वोल्फ किश्नर जो है वो बेसिक मीडियम में होगा। तो अब आपके लिए थोड़ा सा इसको आइडेंटिफाई करना इजी हो जाएगा। अब यहाँ मैंने स्केलेटन रिएक्शन ही लिखी है, इनकी आप एल्डिहाइड और कीटोन के संग अपनी नोटबुक में वीडियो को पॉज करिए और यहाँ पर आप दोनों की रिएक्शंस लिखिए, तभी आपको ये रिएक्शंस याद होंगी, अदरवाइज कोई फायदा नहीं होगा कि मैं एक एक रिएक्शन आपको लिख करके दे दूं। मैंने आपको स्केलेटन रिएक्शन बताई है। अब इसके बाद आ जाता है बहुत ज्यादा important topic, oxidation, oxidation of aldehyde and ketone. तो ऑक्सीडेशन में ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, देखो ये स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट में भी होती है रिएक्शन, और अगर हम वीक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट लेते हैं तो भी एल्डिहाइड और KETONES जो है वो ऑक्सीडेशन की रिएक्शन शो करते हैं। तो हम दोनों ही कंडीशंस में देखेंगे, when we are using strong oxidizing agent और we are using mild oxidizing reagent. तो स्ट्रॉन्ग में आपको पता है K M N O four, potassium dichromate, H N O three या क्रोमेट जो है ये एसिडिक मीडियम में, ये सब स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स होते हैं। यहाँ पर मैं एक चीज और क्लियर कर दूं आपको कि जो एल्डिहाइड्स हैं वो बहुत इजीली ऑक्सीडाइज हो जाते हैं, लेकिन जो कीटोन्स है वो बहुत विगरस कंडीशन में जो है ऑक्सीडेशन रिएक्शन शो करते हैं। तो यहाँ पर हम एल्डिहाइड ले लेते हैं और दो अलग डिफरेंट सिचुएशंस देखेंगे K M N O four के साथ। एल्डिहाइड हमने लिया, K M N O four strong oxidising agent आप यूज कर रहे हो। अगर आप एसिडिक मीडियम में यूज कर रहे हैं तो आपको ये एल्डिहाइड ऑक्सीडाइज होकर के दे देगा कार्बोक्सिलिक एसिड, ठीक है। अगर यहीं पर आप बेसिक मीडियम यूज कर रहे हो, K M N O four के संग बेसिक मीडियम यूज कर रहे हो, तो आपको सॉल्ट मिलता है कार्बोक्सिलिक एसिड का, कार्बोक्सिलिक एसिड का सॉल्ट मिलेगा। अगर आपने यहाँ पर K O H use करा है तो वो पोटेशियम जाकर के इस ऑक्सीजन के संग बॉन्ड बना लेगा, तो ये आपको कार्बोक्सिलिक एसिड का सॉल्ट मिल जाएगा। ये मैंने इसलिए यहाँ पर स्पेसिफाई करी है क्योंकि आगे आपको ये चीज पढ़नी है, तो उस समय कंफ्यूजन ना क्रिएट हो, तो इसको यहीं पर क्रिएट हम लोग क्लियर करके चलेंगे। अब जैसे आपने कीटोन लिया, ठीक है, C H three C O C H three, ketone का ऑक्सीडेशन हम करवाते हैं, बहुत ही ऑक्सीडाइजिंग एजेंट यही रहेंगे, विगरस कंडीशन मतलब बहुत हाई टेम्परेचर को हम देते हैं, तो यहाँ पर कार्बन कार्बन के बीच में बॉन्ड ब्रेक होते हैं, ठीक है। अगर कार्बन दो, यहाँ पे तीन कार्बन है, मैंने नंबरिंग भी कर दी है वन टू थ्री, अगर कार्बन वन और टू के बीच में बॉन्ड ब्रेक होगा तो भी कार्बोक्सिलिक एसिड मिलेगा, और टू और थ्री के बीच में मिले ब्रेक होगा तो भी कार्बोक्सिलिक एसिड मिलेगा। तो जब भी कीटोन का आप ऑक्सीडेशन करते हो इन विगरस कंडीशंस, तो हमें मिक्सचर ऑफ कार्बोक्सिलिक एसिड मिलता है, और उस कार्बोक्सिलिक एसिड का जो नंबर ऑफ कार्बन है वो पेरेंट कीटोन से कम होता है, ठीक है। अब हम रिएक्शन देख लेते हैं। अगर सी वन और सी टू के बीच में यहाँ का बॉन्ड ब्रेक करेंगे तो ये क्या बन जाएगा, ऑक्सीडेशन है। यहाँ पर जब भी आप बॉन्ड ब्रेक करोगे ये बना लेगा H C O O H, formaldehyde बनाएगा ये H C O O H, ठीक है। और इधर का क्या बनेगा, दो बनेंगे, यहां से बॉन्ड ब्रेक हुआ है, एक तो इधर का कंपाउंड बनेगा और एक इधर एसिड बनेगा, तो इधर बनेगा C H three C O O H. Clear? ये आपका हो गया जब आपने सी वन और सी टू का बॉन्ड ब्रेक करा है। अब अगर आप C two and C three इसके बीच में बॉन्ड ब्रेक करते हैं तो क्या बनेगा, यहां पर देखिए C H three C O O H, ये आ जाएगा C H three C O O H, और यहां जो बनेगा वो बनेगा formic acid, H C O O H, formic acid. तो इसका मतलब अगर हम मेन कंपाउंड देखें या मेन मिक्सचर देखें एसिड्स का, तो वो एक ही है, एक फॉर्मिक एसिड बनेगा और एक एसिटिक एसिड बनेगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्योंकि मैं डिफरेंट बॉन्ड आपको ब्रेक करके बता रही थी इसलिए ये हमने इस तरह से आगे पीछे करके लिखा है। अदरवाइज अगर हम कंबाइंडली देखेंगे तो we will get the mixture of H C O O H plus C H three C O O H. ये हमारे पास मिक्सचर ऑफ एसिड मिल जाएगा जब आप कीटोन का विगरस कंडीशन में ऑक्सीडेशन करेंगे। तो ये तो हो गया स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की प्रेजेंस में जब आपने एल्डिहाइड या कीटोन का ऑक्सीडेशन करा है। अब डेफिनेट क्वेश्चन जो आपको पेपर में मिलेगा वो अब हम देखेंगे माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स के संग क्या प्रोडक्ट्स फॉर्म होते हैं और किस तरह से रिएक्शन होती है और कौन कौन से माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होते हैं। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो बच्चों शुरू करते हैं हम माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग रिएजेंट से, बहुत important practical point of view से भी and theory point of view से भी। डेफिनेट एक क्वेश्चन आपको मिलेगा इसमें, और इस बार तो क्योंकि रिवाइज सिलेबस होके आया है, काफी सिलेबस आपका कम हो गया, तो काफी चांसेस हैं कि इसकी वेटेज बढ़ जाए। जब भी हमने ये देख लिया कि कीटोन्स जो है वो नॉर्मल कंडीशंस में ऑक्सीडेशन रिएक्शंस नहीं देते हैं, तो अब जो हम पढ़ रहे हैं वो हम बेसिकली पढ़ रहे हैं पहले एल्डिहाइड्स की कि और ये क्वेश्चन जो आते हैं वो आते हैं distinguish between aldehyde and ketones. तो एल्डिहाइड या कीटोन का जब आपको आइडेंटिफिकेशन करना होता है तो आप इसमें कोई भी एल्डिहाइड के संग रिएक्शन लिख देंगे तो वो अपने आप ही कीटोन वो रिएक्शन नहीं देंगे और ये एल्डिहाइड्स जो है रिएक्शन देंगे। तो कौन कौन से तीन मेन हम देखते हैं यहाँ पर। पहला है टॉलेंस रिएजेंट, जिसको silver ammoniacal nitrate Fehling solution and Benedict solution. जब एल्डिहाइड का माइल्ड ऑक्सीडेशन होता है टॉलेंस रिएजेंट के संग तो ये स्पेसिफिक सिल्वर मिरर देता है और इस रिएक्शन को हम सिल्वर मिरर रिएक्शन भी कहते हैं। ये सब आपको अपने पास नोट डाउन करके रखना और ये याद करना है आपको। एल्डिहाइड जब फेलिंग सॉल्यूशन से रिएक्शन करता है तो यहाँ पर सी you two O का ब्रिक रेड कलर का सॉल्यूशन फॉर्म होता है, प्रेसिपिटेट फॉर्म होता है। बेनेडिक्ट सॉल्यूशन के संग भी सी you two O का ब्रिक रेड कलर का प्रेसिपिटेट फॉर्म होता है। तो ये तीन आइडेंटिफिकेशन टेस्ट हो गए। अब हम देख लेते हैं टॉलेंस रिएजेंट क्या होते हैं। टॉलेंस रिएजेंट होते हैं silver ammoniacal nitrate solution. Fehling solution में फेलिंग सॉल्यूशन जो है मिक्सचर ऑफ टू सॉल्यूशन होता है, Fehling A and Fehling B. Fehling A होता है copper sulphate five H two O, इसको हम ब्लू विट्रियोल भी कहते हैं, ठीक है। और फेलिंग बी जो है वो होता है सोडियम पोटेशियम टार्ट्रेट, जिसको हम रोशेल सॉल्ट भी कहते हैं। ये नेम आपके जो है आपको ध्यान करने हैं, याद करने हैं। ये जब आपका ट्वेल्थ क्लास का प्रैक्टिकल होता है तो उसके वाइवा में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो practical and theory both point of view से ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक आज आप कर रहे हैं। इसके बाद बेनेडिक्ट सॉल्यूशन की हम बात करते हैं। तो बेनेडिक्ट सॉल्यूशन भी ए एंड बी होता है। ए हो जाता है कॉपर सल्फेट एंड बी होगा सोडियम पोटेशियम सिट्रेट। यहाँ पर टार्ट्रेट था, यहाँ पर सिट्रेट हो जाता है। तो ये तीन नेम और ये तीन आपको ध्यान रखना है कि जो टॉलेंस जो एल्डिहाइड्स हैं वो ये तीन रिएक्शन पॉजिटिव रिएक्शन शो करते हैं, Tollens reagent, और फेलिंग सॉल्यूशन और बेनेडिक्ट सॉल्यूशन के साथ। क्लियर हो गया यहाँ तक, एक क्वेश्चन आपका सेट हो गया। अब फेलिंग सॉल्यूशन में थोड़ा सा यहाँ पे मैंने स्टार लगा करके भी लिख दिया है कि आपको ये ध्यान करना है कि किस टाइप के एल्डिहाइड्स, बेंजल्डिहाइड ये रिएक्शन नहीं देगा, तो इसलिए ऐसा ना हो कि कंफ्यूजन हो, तो ये जो नोट में मैंने लिखा है ये भी जरूर ध्यान करना है आपको। फेलिंग सॉल्यूशन जो है पहला एल्डिहाइड और कीटोन में डिस्टिंग्विश करा जाता है इनको, एल्डिहाइड और कीटोन को, जिसमें कीटोन ये रिएक्शंस नहीं देते हैं। क्लियर। अब अगर आपके पास एलिफेटिक एल्डिहाइड और बेंजल्डिहाइड दे दिया, आप दोनों ही एल्डिहाइड है, आप सोचोगे मैम ने बताया था कि एल्डिहाइड्स जो हैं ये रिएक्शंस देते हैं, टॉलेंस और टॉलेंस टेस्ट देते हैं एल्डिहाइड्स, लेकिन यहाँ पर एक्सेप्शन है, आपको ध्यान रखना है कि अगर एलिफेटिक एल्डिहाइड और बेंजल्डिहाइड में डिस्टिंग्विशिंग टेस्ट पूछा है तो यहाँ पर बेंजल्डिहाइड ये टेस्ट नहीं देगा क्योंकि यहाँ पे रेजोनेंस आ जाएगा। ठीक है, तो ये बेंजल्डिहाइड यहाँ पर ये टेस्ट नहीं देता है, बहुत इंपॉर्टेंट बात है, इसको आप नोट कर लीजिए। इसके बाद अब एक आता है बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत इंपॉर्टेंट जो सब जगह फिट हो जाएगा आपका, आयोडोफॉर्म टेस्ट। अगर कीटोन, बेसिकली ये कीटोन के डिस्टिंग्विश करने के लिए करा जाता है, एल्डिहाइड्स के लिए तो ये है, और अगर कीटोन की हम बात करें तो जहां पर भी C O C H three group होगा, ये आपको बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको बिल्कुल ध्यान में रखना है कि जहां पर C O C H three group होगा वो ही कंपाउंड्स जो है सिर्फ आयोडोफॉर्म टेस्ट देंगे। अब आप ये देखिए एल्डिहाइड भी देता है ये टेस्ट, कीटोन भी देता है, अल्कोहल भी देता है। तो आपको यहाँ पर सिर्फ ये ध्यान रखना है कि यहाँ पर जहां पर C O C H three group होगा वहां पर ये रिएक्शन आयोडोफॉर्म टेस्ट होगा। और आयोडोफॉर्म टेस्ट क्या होता है, जब भी सोडियम हाइड्रोक्साइड और आयोडीन इनको मिक्स करा जाता है तो सोडियम हाइपोआयोडाइड बनता है, और जब ये किसी भी ऐसे कंपाउंड के संग रिएक्शन करता है जिसमें C O C H three group आ रहा होता है तो ये आयोडोफॉर्म फॉर्म करता है। ठीक है, ये बेसिक टेस्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अब मैं यहाँ डिफरेंट इसके आपको बता देती हूँ, चार एग्जाम्पल मैं लेके, और ये इसी टाइप से क्वेश्चन बोर्ड में आता है, ये सब बोर्ड में पूछे जाते हैं इस तरह से क्वेश्चंस, तो वो मैंने आपको अभी समझा देती हूँ। पहले आप नोट करिए कि जो मिथाइल कीटोन्स हैं, मिथाइल कीटोन्स जो हैं वो पेल येलो पी पी टी देते हैं। Methyl ketones methyl ketones pale yellow P P T देते हैं, वो होता है सी एच आई थ्री का या आयोडोफॉर्म का। सेकेंड इथेनल, इथेनल में हम बात करेंगे सिर्फ एसिटल्डिहाइड की। सिर्फ एसिटल्डिहाइड में आप ये देखो फॉर्मूला मैंने लिख ही दिया है, सी एच थ्री सॉरी यहाँ पर एसिटल्डिहाइड जो है C H three C double bond O H. तो ये हमें मिल गया C O C H three group मिल गया, C O C H three. तो अगर हम एल्डिहाइड में देखेंगे तो सिर्फ इथेनल या एसिटल्डिहाइड ही आयोडोफॉर्म टेस्ट देंगे, बाकी के एल्डिहाइड्स आयोडोफॉर्म टेस्ट नहीं देंगे। बहुत ध्यान से आप इसको ध्यान दीजिए। तो इन दोनों की अगर हम बात करें मिथाइल कीटोन्स की और इथेनल की, तो हमको यहाँ पर क्या मिल रहा है, C O C H three group मिल रहा है और ये पॉजिटिव आयोडोफॉर्म टेस्ट देंगे। अब हम बात करते हैं अल्कोहल्स की। प्राइमरी अल्कोहल्स में C H three C O C H three O H बिल्कुल भी नहीं देगा, मिथेनॉल बिल्कुल ये टेस्ट नहीं देगा। टेस्ट कौन देगा यहाँ पर, इथेनॉल। सिर्फ प्राइमरी अल्कोहल में आपको ध्यान रखना है कि प्राइमरी अल्कोहल में सिर्फ इथेनॉल ही ये टेस्ट देते हैं। सेकेंडरी अल्कोहल्स जो हैं वो ये टेस्ट देते हैं। सेकेंडरी अल्कोहल में भी जिसमें C H three C H O H C H आ रहा होगा, तो यहां पर आपको ये ध्यान रखना है कि secondary alcohol C H three C H, देखो ये सी एच आ रहा है, सेकेंडरी अल्कोहल हो गया, यही ये वाला टेस्ट देंगे या प्राइमरी अल्कोहल में सिर्फ इथेनॉल देगा। अब इसमें हम कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं यही कंडीशंस अप्लाई करके। अब आपके पास फर्स्ट क्वेश्चन है बेंजोफिनॉन एंड एसिटोफिनॉन। बेंजोफिनॉन क्या हो गया, C six H five C O C six H five, और एसिटोफिनॉन क्या हो गया, एसिटोफिनॉन हो गया C six H five C O C H three. अब बताइए कौन सा देगा इन दोनों में से। सी यहाँ पर आपको C O C H three group मिल रहा है, यहाँ पे तो कहीं पर आपको C O C H three group नहीं मिल रहा, तो ये आयोडोफॉर्म टेस्ट नहीं देगा। सेकंड पर आ जाइए इथेनॉल एंड प्रोपेनल, ये मैंने फर्स्ट का बता दिया आपको। Second ethanal C H three C double bond O H ethanal, और प्रोपेनल क्या होगा, C H three C H two C H O, ठीक है, ये हो गया प्रोपेनल। अब देखो यहां पर अगर चलो यहां पर मैं सी ओ ग्रुप भी लगा देती हूं और यहां पर आ गया हाइड्रोजन, तो क्या यहां पर आपको C H three C O group मिल रहा है? नहीं मिल रहा है। तो यहां पर ये प्रोपेनल जो है ये टेस्ट नहीं देगा, सिर्फ इथेनल ही ये टेस्ट देगा, जो यहाँ पर मैंने आपको लिखवाया है कि इथेनल ही ये वाला टेस्ट देगा। इसको नोट डाउन कर लीजिए, फिर मैं आगे के दो एग्जाम्पल और बता देती हूँ।
थर्ड में हम देखेंगे propane two one and pentane three one, मतलब दोनों ही कीटोन है। अब कीटोन में भी देखिए कौन देगा, सिर्फ कीटोन में वही कीटोन देगा जो C O C H three अपने संग कैरी करता है। अब propane two one, propane two one कैसे बनाएंगे, C H three C double bond O और ये सी एच थ्री, ये प्रोपेनॉन टू बन गया, ठीक है। और ये है pentane three one, pentane three one C H three C H two C O C H two C H three, ये बन गया पेंटेन थ्री ऑन। तो किसके पास C O C H three group है, इसके पास। तो ये प्रोपेन टू ऑन ये टेस्ट देगा, लेकिन पेंटेन थ्री ऑन ये टेस्ट नहीं देगा, राइट। इसके बाद नेक्स्ट आप देख लो, नोट कर लीजिए जल्दी से। इसके बाद हम देखते हैं प्रोपेनॉल एंड प्रोपेनॉन। प्रोपेनॉल मतलब अल्कोहल एंड प्रोपेनॉन, तो propanol and yes propanol, propanol को कैसे ड्रॉ करेंगे, C H three C H two C H two O H, ये हो गया प्रोपेनॉल। और प्रोपेनॉन को कैसे आप ड्रॉ करेंगे, C H three C O C H three, ये हो गया प्रोपेनॉन। किसके पास C O C H three group आ रहा है, इसके पास, तो ये देगा और ये नहीं देगा। तो ये कुछ बेसिक क्वेश्चंस थे जो आपके एनसीईआरटी में इसी टाइप से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बाकी एक टाइप से और आते हैं। तो जब हम रिवीजन करेंगे तब मैं आपको करवाऊंगी, जिसमें आपको एक कंपाउंड का फॉर्मूला दे देते हैं और उसमें कुछ कंडीशन लिख देते हैं कि ये फेलिंग टेस्ट देता है या नहीं देता, या कॉपर से ऑक्सीडाइज होकर के ये बनाता है प्राइमरी, इस तरह से अल्कोहल होता है वो फिर कॉपर से रिएक्शन करता है ऑक्सीडेशन और वो कंपाउंड बनाता है जो टॉलेंस टेस्ट देता है। अब आप बताओ कि उस कंपाउंड का नाम क्या है। तो कुछ इस तरह के लिंक करके भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो वो जब हम रिवीजन करेंगे तब हम उसको करेंगे। अभी आप फटाफट इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो अब करेंगे हम reactions due to alpha hydrogen, बहुत इंपॉर्टेंट अगेन। अब ये मत सोचिएगा कि मैम हर चीज को इंपॉर्टेंट बताती हैं। इस चैप्टर में बच्चों अगर कोई भी चीज ऐसी होती जो थोड़ा सा भी इंपॉर्टेंट ना लगती CBSE को तो वो जरूर इसमें से रिड्यूस करते, लेकिन कुछ भी रिड्यूस नहीं करा है। आपको एग्जाम में जरूर मिलता है एक क्वेश्चन एल्डोल कंडेंसेशन और क्रॉस एल्डोल कंडेंसेशन पर, तो इसको बहुत ध्यान से समझिएगा। इसकी मैं ट्रिक्स भी बता दूंगी आपको।
अब आपने कोई भी यहाँ पर एल्डिहाइड या कीटोन ले लिया है, ठीक है। अभी मैंने यहाँ पर एल्डिहाइड लिया है। अब इसमें जो अल्फा हाइड्रोजन होता है, अल्फा हाइड्रोजन कौन सा हुआ, जो फंक्शनल ग्रुप के संग जो कार्बन अटैच्ड होता है वो होता है अल्फा कार्बन, और उससे जितने हाइड्रोजन अटैच्ड होंगे वो हो जाएंगे अल्फा हाइड्रोजन। तो ये जो सी ओ ग्रुप है इसके संग ये वाला जो एडजेसेंट कार्बन है ये हो गया अल्फा कार्बन, और यहाँ पर हो गए अल्फा हाइड्रोजन। अब ये अल्फा हाइड्रोजन की वजह से जो एसीटोन या कीटोन सॉरी एल्डिहाइड या कीटोन्स जो होते हैं इनका एसिडिक नेचर होता है। क्यों होता है? वन मार्क का क्वेश्चन। क्यों होता है? क्योंकि देखो आपको पता है कि ये मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है, ये हम पहले ही इसका नेचर पढ़ चुके हैं, ठीक है। तो ये क्या करेगा, अब हम चलो इसको नहीं देखेंगे, हम पहले इसको इस तरह से समझेंगे। जो कार्बोनिल ग्रुप है वो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप होता है। जो कार्बोनिल ग्रुप होता है, सी ओ ग्रुप जो है ये इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है। इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप होने की वजह से ये क्या करेगा, ये इलेक्ट्रॉन्स को इस कार्बन से अपनी तरफ खींचेगा, ठीक है। अब जब ये इसको कार्बन से इलेक्ट्रॉन्स को खींचेगा तो इस कार्बन के पास ये तो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हो जाएगा, ये वाला कार्बन जो अल्फा कार्बन है वो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होगा। तो ये क्या करेगा, अपना इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी को कम करने के लिए ये इस हाइड्रोजन से अपने इलेक्ट्रॉन्स वापस लेगा, ये इलेक्ट्रॉन्स को वापस लेगा और ये हाइड्रोजन जो है ये फ्री आ जाएगा सॉल्यूशन में, और इसी की वजह से एसिडिक नेचर होता है, ठीक है। अब ये क्यों स्ट्रॉन्ग एसिड क्यों कह रहे हैं कि ये स्ट्रॉन्ग एसिड होता है? क्योंकि देखो यहां पर होता है रेजोनेंस, रेजोनेंस की वजह से ये हाइड्रोजन जो है वापस इस कार्बन से नहीं जुड़ पाता है, पॉसिबिलिटी बहुत कम हो जाती है। ये रेजोनेंस कैसे आएगा, ये डबल बॉन्ड इधर शिफ्ट हो जाता है और ये बॉन्ड इधर शिफ्ट हो जाता है। तो इस तरह से जो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर होता है इसका, जो रेजोनेंस बनता है इसमें, इसकी वजह से ये हाइड्रोजन जो है, ये हम पहले भी पढ़ चुके हैं, है ना, कि कैसे रेजोनेंस में अब ये फ्री हाइड्रोजन रहेगा और ये वापस जाकर के इस कार्बन से नहीं जुड़ पाएगा, तो ये जो सॉल्यूशन होता है उसको एसिडिक मीडियम बना देता है। अब इसके बाद हम अल्फा हाइड्रोजन की वजह से जो रिएक्शंस होती हैं वो दो मेन पढ़ेंगे, एक पढ़ेंगे एल्डोल कंडेंसेशन और दूसरा पढ़ेंगे क्रॉस एल्डोल कंडेंसेशन। तो एल्डोल कंडेंसेशन, इसका जो प्रोडक्ट होगा, देखो होता तो अल्फा कार्बन, अब इन रिएक्शंस के लिए एक अल्फा कार्बन होना मस्ट है, तभी एल्डोल कंडेंसेशन होगा, ये आप नोट डाउन कर लीजिएगा। और जो प्रोडक्ट बनेगा वो बीटा हाइड्रोक्सी प्रोडक्ट बनता है। देखो बीटा पोजीशन पर ये अल्फा हो गया और ये बीटा पोजीशन पर अल्कोहल ग्रुप अटैच्ड है, तो ये बीटा हाइड्रोक्सी हाइड्रोक्सी प्रोडक्ट बनते हैं। इसको एल्डोल क्यों कहते हैं? क्योंकि एक ही कंपाउंड में एल्डिहाइड और अल्कोहल दोनों ग्रुप होते हैं, इसलिए उसको कंबाइंड या एल्डोल कहते हैं। ठीक है, अब आपने इसमें दो मॉलिक्यूल हमने ले लिए हैं एल्डिहाइड के, एसिटल्डिहाइड के हमने दो मॉलिक्यूल ले लिए हैं और ये बेसिक मीडियम में होता है डाइल्यूट N A O H की प्रेजेंस में, तो इससे आपको मिलता है बीटा हाइड्रोक्सी प्रोडक्ट। ये मैंने ही बता दिया, एक कार्बन, ये अल्फा हो गया, ये बीटा, यहाँ पर OH आएगा और सी एच थ्री। अब देख लेते हैं ये किस तरह से एक्चुअली होता है। देखो C H three C double bond O H, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं एक मॉलिक्यूल को, ठीक है। और दूसरा मॉलिक्यूल हम किस तरह से लिखेंगे, सी एच टू, यहाँ पर H लगा दो तो ये सी एच थ्री हो गया, यहाँ पर सी एच ओ ऐसे ही लिख दो, सीधे सीधे आ जाएगा। अब क्या होगा, ये जो अल्फा हाइड्रोजन है इसमें, यहाँ पर अल्फा हाइड्रोजन है, ठीक है, इसको हम बोलेंगे अल्फा हाइड्रोजन। तो यहाँ पर ये बॉन्ड होगा ब्रेक, और बॉन्ड ब्रेक होकर के ये क्या बना लेगा, अब आप इसको एज it is ही लिख लीजिए, आपको यही कंपाउंड मिल जाएगा। C H three C H, यहाँ आ जाएगा O H, क्योंकि यहाँ पे इसने बॉन्ड ब्रेक करके हाइड्रोजन यहाँ अटैच होगा, O H, यहाँ पर आ जाएगा C H two and C H O, ये बीटा हाइड्रोक्सी प्रोडक्ट बन गया, राइट। अब इसमें अगर ये एल्डिहाइड से होता है तो एल्डोल होता है, और अगर कीटोन से करते हैं तो कीटोल होता है, ठीक है। अब मैं इसका एक एग्जाम्पल और आपको बताती हूँ, जब तक आप इसको नोट डाउन कर लीजिए। अब हम देख लेते हैं दूसरा एग्जाम्पल। दूसरे example propanal, two molecules of propanal है, ठीक है, C H three C H, जैसे यहाँ पर इसको मैंने ओपन करके लिखा था इसी तरह से लिख दिया है, ठीक। अब आप ये बताइए कि क्या इस तरह से लिखेंगे तो ये पॉसिबल है? अब देखो यहाँ पर जैसे ये बॉन्ड ब्रेक होगा, ठीक, तो यहाँ पर जो प्रोडक्ट बनेगा वो क्या बन जाएगा, C H three C H two C H O H, यहाँ पर C H two C H two और सी एच ओ।
अब ये बताइए क्या ये बीटा हाइड्रोक्सी बन रहा है यहाँ पर, ये बीटा हाइड्रोक्सी फॉर्म हो रहा है यहाँ, प्रोडक्ट तो बीटा हाइड्रोक्सी चाहिए ना। अब ये अल्फा, ये अल्फा, ये बीटा, ये तो गामा, गामा पे चला गया, तो इसका मतलब ये इस तरह से नहीं लिखा जाएगा, इस तरह से रिएक्शन नहीं होगी, ठीक है। तो इसको हमें किस तरह से लिखना होगा, तो ये मैंने एग्जाम्पल इसलिए लिया है जिससे आपको जो मॉलिक्यूल है उसको अरेंज करना भी जरूरी है, सोचना है रिएक्शन लिखने से पहले वो आपको दिमाग में ये रखना है कि जो प्रोडक्ट बने वो बीटा पोजीशन पर ही O H आए, ठीक है। अब इसी को हम ऐसे लिख दें C H three C H two C H O, ठीक है। एक प्रोपेनल ये हो गया, दूसरा प्रोपेनल वन टू थ्री। अब इसमें हम क्या करें, ये जो कार्बन है, ये जो तीसरा कार्बन था इसको हम साइड चेन में कर दें, सेम चीज आ गई, वन टू थ्री, तीन कार्बन हो गए, ये हो गया सी एच ओ प्रोपेनल, ठीक है। अब यहां पर आप बॉन्ड ब्रेक कर दीजिए। जब बॉन्ड ब्रेक करेंगे तो देखिए C H three C H two, ये C H and O H, फिर ये आ जाएगा सी एच, इससे साइड ब्रांच में रहेगा सी एच थ्री और ये सी एच ओ। अब देखो, अब ये हाइड्रोक्सी ग्रुप जो है ये बीटा पोजीशन पर आ गया या नहीं आ गया, वन, ये हो गया अल्फा, ये हो गया बीटा, बीटा पोजीशन पर आ गया। तो ये इस तरह से आप जब भी एल्डोल कंडेंसेशन करेंगे या कोई भी एल्डोल या क्रॉस एल्डोल करेंगे तो आपको ये चीज ध्यान देनी है कि जब भी आप मॉलिक्यूल इस तरह से अरेंज करेंगे तो आपको जो O H है वो बीटा कार्बन पर आना चाहिए। अब इसके बाद देख लेते हैं क्रॉस एल्डोल कंडेंसेशन। देखिए इस पे बहुत अच्छे से समझ लीजिए इसको, क्योंकि इस पे बेस्ड क्वेश्चन आता है एग्जाम में। अब क्रॉस एल्डोल क्या हुआ, देखो एल्डोल में क्या था कि दो मॉलिक्यूल हम सेम एल्डिहाइड के ले रहे थे, टू मॉलिक्यूल्स हमने यहाँ लिए, ये सेम टू मॉलिक्यूल्स हमने यहाँ पर लिए। क्रॉस एल्डोल में इसके और इसके बीच में हम करवाएंगे, मतलब कोई दो डिफरेंट आप उसमें एल्डिहाइड के बीच में रिएक्शन करवाते हैं। अब देखो एक हमने C H three C H O ले लिया और एक C H three C H two C H O, ये प्रोपेनल ले लिया। अब ये भी डाइल्यूट N A O H की प्रेजेंस में होगा, तो क्या होगा देखो आप खुद समझो, एक बार तो ये अपने से ही करेगा, इसी के दो मॉलिक्यूल आपस में कर लेंगे, चार इसमें जब भी क्रॉस एल्डोल करते हैं तो चार प्रोडक्ट्स फॉर्म होते हैं। एक तो ये अपने में ही कर लेगा, अगर सेल्फ एल्डोल कंडेंसेशन होगा तो प्रोडक्ट क्या आ जाएगा, ये आएगा, ठीक है। एक बार इसमें सेल्फ एल्डोल कंडेंसेशन होगा तो इसका भी प्रोडक्ट ये वाला आएगा। दो प्रोडक्ट आपको मिल गए, दो हमने बनाए हैं प्रोडक्ट इसमें।
देखिए जब ये दो molecule C H three C H O को होंगे, एल्डोल कंडेंसेशन होगा तो प्रोडक्ट ये बनेगा, इसको हम कहते हैं सेल्फ एल्डोल, ठीक है। और एक बार जब ये मॉलिक्यूल आपस में प्रोपेनल का आपस में एल्डोल कंडेंसेशन होगा तो प्रोडक्ट क्या बन रहा है, ये बन रहा है, तो ये भी सेल्फ एल्डोल। तो इनके बीच में जब दो डिफरेंट एल्डिहाइड्स के बीच में रिएक्शन होती है तो एक एक दो प्रोडक्ट तो कंफर्म हो जाते हैं कि वहां पर सेल्फ एल्डोल वाले बनेंगे। अब दो और कैसे बनते हैं, देखिए अगर इस तरह से लिखा है C H three C H O को, किसी भी एल्डिहाइड को, हमने यहाँ पर एक रिएक्शन लिखी हुई है, मैं इसी को पहले एक्सप्लेन कर रही हूँ। C H three C H O plus C H three C H two C H O, propanal and ethanal. तो इसको हम अगर इस तरह से लिखते हैं तो अब आप इसमें जरा करिए, यहाँ पर हाइड्रोजन, ये वाला हाइड्रोजन जो है ये इस ऑक्सीजन के संग अटैच हो जाएगा, तो यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ पर OH आ जाएगा, ठीक है। तो देखिए ये आ जाएगा product C H three C H O H C H, और ये वाला इसके संग, देखो मैं इसको करके ही दिखा देती हूँ आपको, ये इस तरह से है और ये डबल बॉन्ड O, ठीक है। अब ये वाला जब आप कर रहे हैं तो इसमें आप क्या कर रहे हैं, यहाँ पर इस मॉलिक्यूल को मैं इसी फॉर्म में लिखूंगी, यहाँ पर सी एच थ्री और यहाँ पर सी एच ओ, ठीक है। ये इस तरह से प्रोपेनल। अब ये जो है सी एच टू, ये यहाँ पर देखो ये है ना, अब ये यहाँ पर आकर के मैंने यहाँ से हाइड्रोजन हटा दिया, अब ये कर दिया मैंने सी एच टू, ठीक है। अब ये मॉलिक्यूल मैंने इसी तरह से लिख दिया जैसे यहाँ पर लिखा हुआ था। अब ये बॉन्ड ब्रेक होगा, अब क्लियर हो गया। बॉन्ड ब्रेक होने के बाद ये C H three C H O H इधर आ जाएगा, ये C H C H three C H, तब तो प्रोडक्ट ये वाला बनेगा, ठीक है। अब अगर सेकंड केस में, फोर्थ केस में क्या होगा कि ये वाला मॉलिक्यूल आप पहले लिखोगे, प्रोपेनल पहले लिखोगे और इसको बाद में लिखोगे, तो देखना पोजीशन चेंज हो जाती है। यहाँ पर C H three C H two C H O लिखा और C H three C H O लिखा। अब यहाँ पर क्या है, इसको भी हम ऐसे कर लेते हैं कि यहाँ पर डबल बॉन्ड ऑक्सीजन लगा दिया और यहाँ पर हमने कर दिया सी एच टू और H। अब ये बॉन्ड ब्रेक हुआ, तो अब इससे क्या मॉलिक्यूल बन गया, देखो C H three C H two C H O H C H two और ये सी एच ओ इधर आ जाएगा, इधर विजिबल नहीं था इसलिए मैंने ऊपर कर दिया है। तो आप देखो ये मॉलिक्यूल क्या है, मॉलिक्यूल चेंज हो गया। ये देखिए दोनों मॉलिक्यूल जो है ये चेंज हो गए।
तो इस तरह से कुल मिलाकर के क्रॉस एल्डोल में अगर दो मॉलिक्यूल हम डिफरेंट ले रहे होते हैं, दो एल्डिहाइड हम डिफरेंट ले रहे होते हैं, तो कुल मिला के हमारे पास चार प्रोडक्ट आते हैं। दो तो सेल्फ एल्डोल वाले आएंगे और दो इस तरह से जब हम रिएक्शन करवाते हैं क्रॉस एल्डोल करके तब आएंगे। ठीक है, अब ये क्लियर हो गया आपको। अब नेक्स्ट मैं रिएक्शन एक और बता देती हूँ। अब एल्डिहाइड कीटोन की हम लास्ट रिएक्शन देखते हैं, कैनिजारो रिएक्शन। अभी तक आपने देखा था कि जो एल्डोल कंडेंसेशन हो रहा था या क्रॉस एल्डोल हो रहा था उसके लिए अल्फा हाइड्रोजन जरूरी था। अब ऐसे भी तो कंपाउंड्स हैं जिनमें अल्फा हाइड्रोजन ना होता हो तो उनके लिए क्या रिएक्शन होगी, तो कैनिजारो ने उसके लिए सॉल्यूशन ढूंढा। Aldehyde which do not have aldehydes which do not have alpha hydrogen undergo self oxidation and reduction. अपने आप ही उनमें ऑक्सीडेशन होगा और रिडक्शन हो जाएगा, और ऐसी रिएक्शंस को क्या कहते हैं, disproportionation reaction on treatment with alkali. तो किसकी प्रेजेंस में हो रहा है ये, कोई एल्कली होना जरूरी है। तो ऐसे कौन से एल्डिहाइड है जिनमें अल्फा हाइड्रोजन नहीं होता? फॉर्मेल्डिहाइड, बेंजल्डिहाइड बहुत कॉमन है, इन्हीं को लेकर के चलो आप पहले। ठीक है, अब इसमें किस तरह से होगा देखिए, ये दो मॉलिक्यूल मैंने फॉर्मेल्डिहाइड के लिख दिए हैं, कॉन्सेंट्रेटेड के ओ एच की प्रेजेंस में इसमें रिएक्शन होगी और एक बनेगा यहाँ पर एसिड का कंपाउंड, देखो H C O O ion है, तो यहाँ पर क्या होगा, पोटेशियम आकर के अटैच हो जाएगा, तो ये एसिड का एक डेरिवेटिव बनता है और एक बनता है अल्कोहल। तो ये हो गया एसिड एंड ये बन गया बेस। तो एक ये बन गया एसिड का डेरिवेटिव और एक बन गया अल्कोहल। ठीक है, अब आप बताओ यहाँ पर अगर रिडक्शन होता है तो क्या बनता है, जब एल्डिहाइड का रिडक्शन होगा तो क्या बनेगा, अल्कोहल। तो मतलब एक एल्डिहाइड का तो रिडक्शन हो गया जिससे अल्कोहल बन गया, और जब ऑक्सीडेशन होता है एल्डिहाइड का तो क्या बनता है, यस एसिड। तो यहाँ पर एक एल्डिहाइड का जब ऑक्सीडेशन हुआ तो ये एसिड का डेरिवेटिव बन गया, मतलब एसिड बन गया। ठीक है, तो इस तरह से इसमें जब जिनमें अल्फा हाइड्रोजन नहीं होता जिन एल्डिहाइड में, उनमें अपने आप एक मॉलिक्यूल में ऑक्सीडेशन होगा और एक में रिडक्शन होगा। <clears throat> इसका मैकेनिज्म मैं आपको समझा देती हूँ कि किस तरह से होता है। टू मॉलिक्यूल्स मैंने फॉर्मेल्डिहाइड के लिखे हैं, कॉन्सेंट्रेटेड के ओ एच की प्रेजेंस में टेम्परेचर हीट करना पड़ेगा। अब इसमें देखिए क्या होता है, यहाँ पर आपको पता है कि ये पार्शियल नेगेटिव है और ये पार्शियल पॉजिटिव है, ठीक है। अब के ओ एच जो है वो डिसोसिएट होगा और डिसोसिएट होकर के ये potassium ion and O H ion यही रहते हैं ना सॉल्यूशन में। तो यहाँ पर क्या होगा कि जब ये पॉजिटिव होगा तो ये O H ions जो है जाकर के यहाँ पर अटैक करेंगे, इस कार्बन के संग अटैच होंगे और इस तरह से जो है टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर इसका फॉर्म हो जाएगा। अब जब ये यहाँ पर अटैक करेगा तो क्या होगा, ऑक्सीजन अपना इलेक्ट्रॉन ले लेगा वापस, ठीक है। इतना मैकेनिज्म तो अब समझ में आता है कि जब O H जाकर के इस कार्बन से अटैच हुआ तो ऑक्सीजन ने अपना एक बॉन्ड इससे ब्रेक कर लिया और अपने इलेक्ट्रॉन लेकर के चला गया, इसके ऊपर आ गया नेगेटिव चार्ज, ठीक है। अब ये नेगेटिव चार्ज तो ये ऑक्सीजन कैरी नहीं कर सकता, इसको पसंद नहीं है, तो ये क्या करेगा, ये यहाँ से करेगा बैक बॉन्डिंग। जब ये यहाँ से बैक बॉन्डिंग करेगा तो हाइड्रोजन अपना इलेक्ट्रॉन लेकर के इससे अलग हो जाएगा, कार्बन से हाइड्रोजन जो है अपना इलेक्ट्रॉन लेके अलग हो जाएगा। अब ये जो हाइड्रोजन बचा ये कहाँ आ जाएगा, इस पे है पार्शियल पॉजिटिव, इस पर है पार्शियल नेगेटिव, तो ये हाइड्रोजन जो है इस कार्बन से जाकर के अटैच हो जाएगा। जब अब देखो इतना प्रोसेस हो गया, अब इसका हम देखते हैं कि प्रोडक्ट क्या बना। जब ये इसके संग अटैच होगा तो ऑक्सीजन क्या करेगा, फिर से अपना इलेक्ट्रॉन वापस ले लेगा। अब ये दूसरे मॉलिक्यूल में चल रहा है, एक मॉलिक्यूल में हो चुका है ये काम, अब दूसरे मॉलिक्यूल में ये चीज चल रही है। तो जब इससे हाइड्रोजन अलग हो गया तो देखो क्या बन गया, ये C double bond O O H H, मतलब एसिड बन गया। अब ये जो है यहाँ पर क्या होगा, इस कार्बन के संग तीन हाइड्रोजन आ जाएंगे, ये वाला हाइड्रोजन भी आकर के जुड़ जाएगा, ठीक, और ये ऑक्सीजन जो है इस पर आ जाएगा नेगेटिव चार्ज, तो इस तरह से ये बन जाएगा बेस। अब जब ये नेगेटिव चार्ज है, ये बैठा है पोटेशियम, तो पोटेशियम क्या करेगा, यहाँ पर आकर के इसके संग अटैच होगा। लेकिन अब आपको पता है कि जो ऑक्सीडेशन होगा उससे एसिड बनेगा एल्डिहाइड का, और जब रिडक्शन होगा तो अल्कोहल बनेगा। इसका मतलब अभी एक स्टेप बाकी है, क्योंकि कहीं पर भी हमको अभी अल्कोहल नहीं मिला है। तो उस केस में क्या होता है, अब इसके आगे का जो प्रोसेस है उसमें क्या होगा कि यहाँ पर आयन एक्सचेंज हो जाएगा, मतलब पोटेशियम आ जाएगा यहाँ पर और हाइड्रोजन चला जाएगा इस ऑक्सीजन के संग। और जब ये इस तरह से होगा तो देखिए क्या होगा, यहाँ पर पोटेशियम आ गया तो ये C O O H C O O K ये बन गया एसिड, आफ्टर ऑक्सीडेशन, और यहां आकर के यहां पर जब पोटेशियम चला जाएगा तो यहाँ क्या आएगा, H आ जाएगा। तो ये क्या हो गया, C H three O H, ये बन गया अल्कोहल, ये हो गया आफ्टर रिडक्शन। तो ये इस तरह से आपको मैकेनिज्म समझ में आ गया होगा। और क्योंकि कैनिजारो में एक ही एल्डिहाइड के मॉलिक्यूल में ऑक्सीडेशन भी हो रहा है, रिडक्शन भी हो रहा है, तो आप समझ सकते हो कितनी इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। अब एक मैं रिएक्शन और रह गई है, वो मैं करवा देती हूँ आपको। जो कीटोन्स हैं उनमें भी क्रॉस एल्डोल हो सकता है। वैसे कीटोन में नहीं होता है क्योंकि अल्फा हाइड्रोजन है ही नहीं कीटोन के पास, ठीक है, लेकिन जो क्रॉस एल्डोल है उसमें कीटोन जो है वो एल्डिहाइड के संग मिलकर कर सकता है। एक एग्जाम्पल आप उसका देख लीजिए, ये बेंजल्डिहाइड है और यहाँ पर मैंने एक कीटोन मॉलिक्यूल लिया है, बेस की ही प्रेजेंस में होगा। क्या होगा यहाँ पर, ये ऑक्सीजन जो है वो रिमूव होगा और इसके दो हाइड्रोजन रिमूव होकर के वाटर, यहाँ पे तो वाटर ही निकल रहा था ना, तो यहाँ से दो हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन ये निकल जाएंगे और जो प्रोडक्ट बनेगा, अभी मैं आपको इसकी ट्रिक भी सिखाऊंगी कि किस तरह से आपको ये करना है। तो ये जो प्रोडक्ट बन जाएगा दोनों मॉलिक्यूल का वाटर निकलने के बाद ज्वाइन करके जो प्रोडक्ट बनेगा वो बनेगा one three diphenyl pro two ene one one, ठीक है, ये इसका प्रोडक्ट बन जाएगा। अब इसको सिंपल वे में मैं एक ट्रिक से आपको बता देती हूँ कि किस तरह से करना है। देखिए सी एच ओ है, इसको आप इस तरह से लिखने लिखना है, C H O double bond इस तरह से, ठीक है। अब ये जो दूसरा मॉलिक्यूल होगा इसके सी एच थ्री को इस तरह से स्प्लिट करके हमको लिखना है। यहाँ पर सी एच और दो मॉलिक्यूल हाइड्रोजन के दो एटम इधर लगा देंगे। अब क्या होगा, और बाकी का आप इसी तरह से लिखोगे C H three C O और ये फिनाइल। तो देखो C H three C O और ये फिनाइल ग्रुप। अब यहाँ पर ये वाटर जो है इसमें से आप निकाल दीजिए। जब आप वाटर निकाल देंगे तो अब देखिए क्या बचा, ये देखिए बेंजीन रिंग से एक सी एच ग्रुप अटैच्ड है, ये आ गया यहाँ पर। अब ये रहा सी एच, दोनों के बीच में आएगा डबल बॉन्ड, इस सी एच के संग ये सी ओ अटैच्ड है और एक ये फिनाइल ग्रुप अटैच्ड है। तो इस तरह से करके अगर आप थोड़ा सा ट्रिक से करेंगे, बाकी भी आप क्रॉस एल्डोल जितने भी प्रोडक्ट थे उनमें यही ट्रिक अपनाइए और इसको करके आप जरूर करके मेरे को बताएंगे कि आप इस तरह से ट्रिक से कर पाए या नहीं कर पाए। तो this is all about the chemical reactions of aldehyde and ketone. अब हम जो नेक्स्ट हमारा क्लास होगा उसमें हम लोग स्टार्ट करेंगे कार्बोक्सिलिक एसिड। आपको जो है अच्छे से प्रैक्टिस करने हैं, एक एक जो मैंने आपको बताया है सब नोट करिए और उसको आप वेरी इंपॉर्टेंट मार्क करके रखिए। Thank you.
Love, love, God.